इसके पहले मैंने इन डिवाइसों के ऊपर में वीडियो बना चुका हूँ Airgrade M5 और Powerbeam M5 400 इन सब के ऊपर में वीडियो बना चुका हूँ अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो पहले जाकर आप वो वीडियो देख लीजिए सायद आपको उसमें से किसी डिवाइस की जरूरत हो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सेकेंड जन्रेशन की जो Powerbeam M5 300 इवाइस को आप किस प्रकार से access point पर configure करते हैं आज के इस वीडियो में हम इसके बारे में जानेंगे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम दीपू सिंग आप देख रहे हैं multiple technology update चलिए देखते हैं तो आज का जो हमारा वीडियो है वो है Powerbeam M5 300 इवाइस के उपर जो की second generation का डिवाइस माना जाता है तो आप इसको अगर अपने access point बेस पर यूज करना चाहते हैं तो आप किस तरीके से इसको configure कर सकते हैं configure Airgrade M5 और Powerbeam 400 की और Powerbeam 300 की सब की almost configuration same होती है बस आपको थोड़ा सा frequencies country level इन पर ध्यान देना होता है otherwise बाकि सब कुछ same ही होता है तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से आप access point पर configure कर सकते हैं Powerbeam M5 300 को So चलिए मैं अभी आपको सबसे पहले दिखाता हूँ कि यह हमारा Powerbeam M5 300 device है और यह किस तरह का है क्योंकि आपको ऐसा ना लगे कि मैं आपको दूसरी device configure करके दिखा दिया हूँ So यह हमारा Powerbeam M5 300 device जिसे हम configure करेंगे और जिसे access point बनाएंगे तो हमने इसको यह देखिए P.O.E. के थूरू connect कर लिया है और P.O.E. के मैंने power cable से connect किया हुआ है और connect करने के बाद अब हम करेंगे इसको configure बनाएंगे access point So आपने अभी देख लिया होगा कि यह हमारा Powerbeam M5 300 device है अब हम इसको configure करने के लिए चलते हैं अपने computer की screen पर और देखते हैं कि किस तरह से हम इसको configure कर सकते हैं So हम आगे हैं computer की screen पर और चलिए हमने इस device को connect कर लिया है अपने laptop से और चलिए इसको हम configure करते हैं और यहां पर हम इसकी default IP डाल देते हैं जो हर device की default IP होती है Ubiquity की तो यह हमारा M5 300 है इसको हम बनाएंगे access point तो हमने इस IP को कर दिया enter IP address डाल के और यहां पर हम इसका username password डाल देंगे जो की by default होगा मैंने और भी कई सारी वीडियो में बताया हुआ है आपको तो हमने यहां पर डाल दिया इसका username और password दोनों से में तो हम इसको करेंगे configure मैं test पे अभी configure करूँग आपको सिखाने के लिए यहां पर मैं कोई भी country select कर लेता हूं जैसे कि यहां पर मैं select कर लेता हूं मान लीजिए यहां पर मैंने ब्राजील select कर ली है अब इस station में मुझे same country add करनी पड़ेगी जिससे यह pay to pay हमारा बनेगा यानि point to point बनेगा तो इस पर हम कर देंगे tick I agree पर और उसके बाद हम कर दे देंगे login और जैसे ही हमने login किया आप देख रहे होंगे यहां पर गूमने लगा यह कुछ देर का process लेता है और उसके बाद यह device को open करता है device का जो software होता है जहां पर हम अपनी सारी configuration add करते हैं तो यह उसको open कर रहा है अभी यह 2-5 second का time लेता है और उसके बाद देखिए इ power beam का तो मैं इसको configure करूंगा access point बनाऊंगा तो हम आगे हैं wireless में और wireless में आने के बाद यहां से हमें access point select कर लेना है क्योंकि यह automatically station पे होता है और इसके WDS transparent bridge mode को enable कर देना है then उसके बाद यहां पे आपको एक नाम देना होगा जो भी नाम आप देना चाहते हैं मैं अभी फिलाल के लिए यहां पे एक नाम दे देता हूं जैसे दीपू access point मैंने इसको दीपू access point नाम दे दिया है अब same नाम मुझे आपने station base में add करना पड़ेगा तो यहां पे जो country code ब्राजील हमने select किया था यहां पे already है अगर आप change करना चाहते हैं कर सकते हैं otherwise कोई जरूरत नहीं है आप अपने device के हिसाफ से देख सकते हैं इसका जो DFS mode है वो हम enable करके रखेंगे अगला आता है channel width channel width जो 30 MHz होती है point to point के लिए ज्यादा बेटर होती है यह single frequency पे काम करत सकते हैं यहां पे आपको ज्यादा बेटर अच्छा मिलेगा तो मैंने यहां पर कर लिया यह देखिए मैं यह frequency select कर लिया है और मैंने इसको ok कर दिया है अब यहां पे यह देखिए इसकी जो output power है इसकी output power अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो यहां से आप इसको calculate EIRP limit को कर करना होगा disable और इसको आप जितना maximum increase कर सकते हैं जितना आपका device कर सकता है वो इतना increase कर दीजिये जितनी ज्यादा अच्छी output power होगी उतना बेटर यह performance करती है तो मैंने इसको अभी all पूरा automatic कर दिया यानि 26 कर दिया जो इसकी maximum output power है और उसके बाद आता है wireless security यहां से हम एक security mode select कर लेंगे और उसके बाद यहां से आप यह password mode अगर authentication select करना चाहते हैं चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं अदरवाइच कोई दिक्कत नहीं है इससे अब यहां पे आपको एक connecting password बनाना होगा जो कि device का आप point to point connecting password होगा तो मैं यहां पे एक password बना लेता हूं यह अब मुझे apply करना है अब मैं apply बार में करूंगा पहले चलता हूं इसके network sanction में और यहां से आप IP address change कर सकते हैं अगर कोई IP address आप डालना चाहते हैं जैसे अभी यहां पे मैंने रख दिया 22 और 22 रखने के बाद एक चीज आप खास दियान रखना जिस series की आप IP डालते हैं उ जबी दोनों आपस में combine कर पाएंगे और जिससे आप open कर पाएंगे इस device को और आपको इसमें DNS और DNS IP नहीं डालनी है उसके बाद आपको कर देना है change जैसे ही आपको IP address change करते हैं और उसके बाद advance में आना है advance में आपको almost कुछ नहीं करना होता है अगर आप manually इसकी distance करना च adjustment कर लेता है तो हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना है और services में भी आपको कुछ नहीं करना होता है तो हम चलेंगे अब system के function में और system में आने के बाद दो तीन चीज़े यहाँ पे आपको करनी होती है जैसे कि device का नाम change करना होता है मैंने device का नाम change कर दिया और यहाँ से आपक जो default पासवर्ड है वो डालके यहाँ पे मैं नया पासवर्ड आपको डालके दिखाता हूँ यह देखिए मैं यहाँ पे नया पासवर्ड भी इसमें new पासवर्ड में डाल दिया अब इस पासवर्ड को मैं verify करने के लिए दूसरे वाले में भी डालूंगा क्योंकि यह जरूरी होता है जिससे कि यह verify कर पाए अगर एक बार में आपका पासवर्ड गलत होता है तो दूसरे में सही हो जाएगा तो आपको बता देगा उसके बाद आपको longitude, latitude और गएरा कुछ नहीं change करना है यह उसके बाद हमें कर देना है चैंज और चैंज करने के बाद इसको हमको कर देना है apply और हम जैसे ही apply करेंगे almost यह configure हो जाएगी यह device यह देखिए मैंने apply कर दिया अब यह apply changes please wait यह थोड़ी देर हमें इंतजार करवाएगी और उसके बाद जो हमने configuration करी है वो इसके अंदर save हो जाएगी तो यह देखिए हमारा device configure हो चुका है इसकी IP address change हो चुका है अब हमें यहाँ पे advance पे click कर देना है proceed कर देना है और proceed करने के बाद हमें यहाँ यूजर नेम डाल देना है और password जो हमने change किया था वो password हमें यहाँ पे डाल देना है जो हमारा login password था और उसके बाद हमें login कर देना है तो यह देखिए जहां से मैंने save किया था वहीं से same खुल गया है अब हम आ जाते है main function में और जो मैंने सारी चीज़े यहाँ पर रखी हुई थी वो सारी चीज़े आ गई है जैसे जो मैंने SSID रखी थी वो यह आ गई है access point जो मैंने device का नाम रखा है वो यहाँ पे आ गया है और इसकी जो मैंने frequency रखी थी वो यहाँ पे आ गई है और यह है उसकी channel width तो सारी चीज़े यहाँ पे almost आ चुकी है जैसे इसकी TX power हमने जो output power बढ़ाई थी वो 26 dBm कर दी थी तो यहाँ पे हो गई है almost तो हमारा access point अब पूरी तरह से configure हो चुका है और connecting के लिए तैयार हो चुका है सो अभी आपने computer की screen पे देखा कि हमने किस प्रकार से power beam M5300 को configure किया और कितनी अच्छी तरीके से configure किया है मैंने बहुत ही आसान लेगमेज में आपको समझाया है I hope यह वीडियो आपको समझाई होगी अगर आपको वीडियो में कोई doubt लग रहा है तो आप comment करके हमसे जरूर पूछ सकते हैं So I hope यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो like करिए अच्छी नहीं लगी तो dislike करिए बट आप अपना answer जरूर दीजिए और अगर आप channel पर नहीं होए तो channel को subscribe कर लीजिए वेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए जिससे कि मैं कोई भी वीडियो अफलोड करूँ उसका notification सबसे पहले आपके पास पहुचे मिलते हैं ऐसे ही एक और interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए चैहिन चैभाद